पीएफ अकाउंट की सबसे बड़ी प्रॉब्लम यानी कि PF account disabled की। आप सभी को पता है कि मैं डिसेबल्ड के लिए पहले से भी वीडियो बना रहा था, आपको हमेशा इन्फॉर्म करता था, ठीक है। लेकिन आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि डिसेबल्ड अकाउंट आपको किया किसने है। भाई डिसेबल्ड अकाउंट बहुत सारे जो मेरे पीएफ मेंबर है, सब्सक्राइबर है, या मैं खुद पीएफ ऑफिस गया हूँ तो पीएफ ऑफिस वालों ने बोला है कि हमने आपका अकाउंट जो है वो डिसेबल्ड नहीं करा है और यहाँ से ऐसा कोई सिस्टम नहीं है जिसकी वजह से हम आपका यूएन अकाउंट जो है डिसेबल कर दे या बंद कर दे, हमारी तरफ से ऐसी कोई परेशानी नहीं है। तो भाई फिर हमारा जो डिसेबल्ड अकाउंट है वो किसने करा है, यानी किसने हमारा डिसेबल्ड अकाउंट करा है और कौन हमारा डिसेबल्ड अकाउंट खोलेगा अगर पीएफ ऑफिस ने नहीं करा। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ किसने आपका डिसेबल्ड अकाउंट करा है। तो जानने के लिए वीडियो जरूर लास्ट तक देखते रहना। चैनल पे फर्स्ट टाइम है जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन भी दबा देना। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों जो हमारा पीएफ यूएन अकाउंट है वो जो डिसेबल्ड किया गया है वो पीएफ ऑफिस ने नहीं करा। पीएफ ऑफिस ने बिल्कुल सही बोला कि भाई उन्होंने आपका अकाउंट जो है डिसेबल्ड नहीं करा, क्योंकि उनके सिस्टम में ऐसा कोई भी मतलब तरीका नहीं है कि वो आपका पीएफ अकाउंट को बंद कर सके यानी कि डिसेबल्ड कर सके। अब बात आती है कि आपका डिसेबल्ड अकाउंट किसने करा है, तो मैं आपको बता दूं आपका जो डिसेबल्ड अकाउंट है वो सर्वर के सिस्टम से करा गया है, यानी सर्वर का जो सिस्टम है वो NDC national data server centre, national data centre है वो, जिस पर आपका जो जितने भी आपके यूएन नंबर है, जितने भी एम्प्लॉय है, सबका डाटा उनके पास होता है। और अगर आपके डेटा में कोई भी मतलब गलत एक्टिविटी पाई जाती है, जैसे कि जैसे मैंने आपको पहले ही बताया कि भाई केवाईसी वगैरह करी है लोगों ने, आईडी बनवा के, जो पिछली मेंबर आईडी बना के उसमें से केवाईसी करी है, तो बताए तो कोई भी गलत एक्टिविटी वहाँ से पाई जाती है तो वो नेशनल डेटा सेंटर क्या है कि उनके सिस्टम में सब कुछ पता लग जाता है। और जैसे ही वो पता लग गया, जितने भी लोगों ने केवाईसी करी थी सबका अकाउंट जो है उन्होंने डिसेबल्ड कर दिया। यहाँ पर गड़बड़ी क्या हो रही थी, बहुत सारे लोग क्या करते थे कि भाई केवाईसी करते थे लेकिन अकाउंट किसी और का उसमें ऐड कर देते थे, जिसकी वजह से बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। पीएफ ऑफिस पर भाई बहुत सारी कंप्लेंट गई है, या ईपीएफओ डिपार्टमेंट के पास बहुत सारी ऐसी कंप्लेंट आई है। तो इस वजह से तो भाई इस वजह इस वजह से मैं आपको बता दूं कि पीएफ यूएन अकाउंट आपका डिसेबल करा गया NDC national data server centre से, ठीक है। तो अभी यहाँ पर क्या होता है कि हमें ये खुलेगा कब, तो मैं आपको बता भी चुका हूँ पिछली वीडियो में, जिनका अगर अबरी स्कीम से डीएक्टिवेट हुआ है तो वो आपके एक अप्रैल 2023 में खुल जाएंगे। लेकिन जिन्होंने केवाईसी कराई थी और केवाईसी कराने की वजह से उनका अकाउंट डिसेबल्ड हो गया, तो उसके लिए भी मैं अगली वीडियोस लाने वाला हूँ, उसमें आपको पता लग जाएगा कि कितना टाइम और लगेगा आपका जो डिसेबल्ड अकाउंट ओपन होने के लिए। यहाँ तक कि एक खुशखबरी की बात है, वो भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगा। चलिए वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं, मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में जल्दी, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।